जैसे ही मैंने मांगने वाले को जट से कुछ पैसे निकाल कर दिया ही था कि पांडे जी ने फ्रोरन कहा ये फ्रोड लोग होते हैं इन्हें जरा देख भाल कर देना चाहिए ये लोग हमारी अच्छाई का फायदा उठाते हैं और हमें ठकते हैं पांडे जी की बातों को सुनकर मैंने कहा आपने बिलकुल सही फरमाया पहले मैं भी ऐसा ही करता था लेकिन एक वाक्ये ने मेरी दुनिया ही पलट कर रख दिया रोज की तरह मैं घर से ऑफिस के लिए जा रहा था के रास्ते में एक सक्स फूट पात के किनारे अपना बिमार बच्चा लेटाये हुए उसे होस्पिटल ले जाने के लिए भगवान के नाम पर टैक्सी का किराया मांग रहा था ओ कभी किसी पैदल का बाजू पकड़कर हाथ जोड़ देता मेरा बच्चा बचा ले मुझे टैक्सी का किराया दे दे तो कभी किसी गाड़ी वाले को हाथ देखकर रोकता और उसके पीछे भागता कि ओ कार में उसके बच्चे को होस्पिटल पहुँचा दे कोई रुखता तो कोई नहीं रुखता जो भी रुखता वो भी उससे घूर कर देखता और आप वाली सोच सोच कर उससे डाटता काम करके खाने की नसीहत करता और आगे निकल जाता मैं जैसे ही अपनी कार पार कर रहा था कि उसकी नजर मुझ पर भी पड़ी और वो मेरे गारी के सामने आकर खड़ा हो गया था और मेरे रुकते ही मेरे दर्वाजे के सिसे पे जोर जोर से चिपने लगा जैसे ही मैंने गिलास नीचे किया उसने मेरा हाथ पकड़ लिया और कहने लगा भाई जान खुदा के लिए मेरे बच्चे की जिंदगी बचा लें उसे सख्त बुखार है आप नीचे उतर कर उसको देख तो लें तो आपको यकीन आ जाएगा आप देंगे तो साइद किसी और को भी इतबार आ जाएगा मगर मैं भी उसी की तरह सोच रहा था मैंने भी उसे काम करके खाने की तस्कीन की और पिछले जुमा की सुनी हुई हदीश उसको भी सुना दी कि कमा कर खाने वाला अल्लाह का दोस्त होता है और गिलास बन करके आगे बढ़ गया ये बढ़वडाते हुए कि हरम खोर ये हमें बेवकूप समझते हैं दो-तीन घंटे के बाद मैं वापस आया तो अब भी उसी जगह खड़ा मांग रहा था बच्चे को अब वो सड़क के किनारे ले आया था और उसके चेहरे से कपड़ा भी उठा रखा था और वो दहाड मार मार कर रो रहा था अब वो अपने बच्चे के कफण और दफण के लिए मांग रहा था मैं गाड़ी रोक कर नीचे उत्रा और मैयत की तरफ देखा फूल की तरफ मासुम बच्चा जिन्दगी का बाजी हार गया था मेरे रोंग्टे खड़े हो गए मैंने जेब में जो कुछ भी था जेब से निकाल कर बेगर देखे उसके तरफ फेका उससे पहले की उसका बाप मुझे देखे मैं उस तेजी से वहां से निकला मानो दुनिया की सारी बलाएं मेरे पीछे लग गई हो मैं आफिस पहुचा तो मेरा बुरा हाल था ऐसा कि जैसे मुझे बुखार जकरने लगा हो मेरा काम में मन नहीं लग रहा था मैंने उस दिन की सारी मीटिंग को कैंसिल कर दिया मैं भी उसी बच्चे की तरह एडिया रगड रगड कर मरना चाहता था दो तीन दिन के बाद बुखार को तो अराम आ गया लेकिन मैं जहनी मरीज बन गया था मुझे लगता था कि मेरी उसी सोच से ओ बच्चा मर गया कुछ दिन गुजरे मैं आफिस में इस टाक से बात कर रहा था तब तक रिसेप्सन से आवाज आई सर आपसे कोई मिलना चाहता है मैंने पलट कर देखा सामने उस मरे हुए बच्चे के बाप को देखकर मुझे जखकर आ गया और मैं पत्थर का बुथ बने उसे देख रहा था तब ही उसने अपने जेब में हाठ डाल कर कुछ पैसे निकाले और मेरा शुक्रिया आदा करके कहने लगा कि आपके पैसे बड़ी बरकत वाले थे साइद आपके खुलूस की बरकत थी पिर मेरे बहुत सारे काम हो गए सारे खर्चे के बाद कुछ पैसे बच गए और उनमें से कुछ पैसे मैंने उधार लेकर डाले हूँ ये आप कुबूल कर लीगी बाकी मैं आपको जल्दी वापस कर दूँगा मैंने पैसे वापस लेने से सक्ती से इंकार कर दिया और मिन्नत करके उसे पैसे रखने को राजी कर लिया और जैसे ही वो जाने लगा मैंने उसे रोका और अपने कमपनी में काम करने के लिए पूछा वो ऐसे राजी हो गया जैसे उसे काम की ही तलास थी और किसी ने उसके दिल की बात सुन ली हो वो बहुत खुस हुआ और अगले ही दिन से मेरी कमपनी में बतोर वाचमेन काम करने लगा पांडे जी मैं आपको उसे मिलवाऊंगा लेकिन ओ कारवाला किस्से का जिक्र उससे मत करना उसने आज तक नहीं पहचाना कि उसने मेरा भी कार रोक कर उसे मदद मांगी तो मुझे एक बड़ा ही नेक इंसान समझता है जिसने उस बच्चे की लास देखकर अपना सब कुछ निकाल कर दे लिया पांडे जी उस दिन के बाद से मैं किसी को खाली हाथ नहीं लोटाता थोड़ा सा देने से ना वो अमीर होता है और ना मैं गरीगी बद्दिल को तसली होती है और रह गई लोटने की बाद तो पांडे जी हमें कौन नहीं लोटता कपड़े वाला हमें लोटता है दवाई वाला हमें लोटता है सबजी वाला हमें लोटता है दूद वाला हमें लूटता है इतना सा लूटने के बाद अगर कोई हमें खुदा के नाम पे लूट ले तो शायद मरने के बाद खुदा हमारे गुनाहों को माफ कर दे कि ये बंदा मेरे खातिर मेरे नाम पे लूटता रहा और साइध हमारी गुनाह बक्स दे पांडे जी माना की हर मांगने वाला सच्चा नहीं होता पर जरूरी ये भी नहीं के सब जूठे ही हो वैसे भी अपने काम काज में कई बार फेल होने के बाद भी हम कोशिश करना नहीं छोड़ते तो कुछ ठख लोगों की वज़ा से जरूरत मंदों की मदद करना के चोड़ देते हैं